Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? तो त्योहारों की श्रृंखला में अब आने वाला है navratri का त्यौहार और इसमें बनते हैं बहुत सारे पकवान और घर में इतनी सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है और जब इतनी सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगती है घर से तो क्रेविंग्स भी बढ़ जाती हैं और हमारा दिल करता है सारा कुछ खा लें। और बिल्कुल खाइए, मॉडरेशन में खाइए, बट कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा। और उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं मेरी ये सारी Recipes जो मेरी साइट पे दिख रही हैं, जो चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं, Navratri Weightloss Recipes। वैसी ही दो Recipes आज मैं आपको देने वाली हूँ जो रिच इन protein है, रिच इन फाइबर है और जो आपके Weightloss को स्पीड अप करेंगी। तो navratri की तैयारी शुरू कर दीजिए और इन Recipes को सेव कर लीजिए। साथ में ही channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको और सभी इन्फॉर्मेशंस टाइम पर मिलती रहे। Navratri एक ऐसा टाइम होता है Weightloss का जिसमें कि आप बहुत इजीली Weightloss कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सारी ही डाइट ऑलमोस्ट ग्लूटेन फ्री होती है और कार्ब फ्री होती है, बशर्ते कि आप इसमें ज़्यादा फ्राइड ना खाएं। और कभी अगर खाना पड़ जाए तो बहुत मॉडरेशन में खाएं, फाइबर ज़्यादा खाएं, फ्रूट्स एंड सैलेड्स ज़्यादा लें, ग्रीन टी लें और साथ में ही आप इसमें मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स जैसे कि आप कर्ड ले सकते हैं, उसमें फ्रूट्स डाल के ले सकते हैं, छाछ और स्मूदीज ले सकते हैं, कोल्ड कॉफ़ी ले सकते हैं। और ये सारी ही रेसिपी चैनल पे हैं जो आपको मेरे साइड में दिख रही हैं। तो आज मैं आपको दूंगी ऐसी ही दो अच्छी Recipes जो हाई इन protein है। तो पहले मैं आपको ये Recipes बनाकर दिखाती हूँ, फिर करते हैं आगे की बात। तो आइए मेरे साथ मेरे किचन में।
तो मैं बना रही हूँ यहाँ MakhaniPaneer, और जिसमें कोई मक्खन नहीं डलने वाला है, जिसमें डलने वाले हैं कैश्यू नट्स और साथ में टमाटो, चिली और जिंजर। और इन दोनों का ही अब मैं पेस्ट बना लेती हूँ पहले, क्योंकि जिससे हम ग्रेवी बनाने वाले हैं। तो पहले बना लेती हूँ टमाटो और फिर डाल रही हूँ कैश्यू नट्स थोड़े से वाटर के साथ, और इन दोनों का बना दे रही हूँ अब मैं पेस्ट। और इससे आप देखना कि ये जो म-, MakhaniPaneer बनने वाला है ना, इसका कलर बिल्कुल मार्केट जैसा आएगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये पेस्ट बन गया। और अब मैंने ले लिया है एक कढ़ाई और इसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा जीरा और साथ में ही कुछ काली मिर्च के दाने, पेपर कॉर्न्स और क्यूमिन सीड्स। और इसमें डाल दिया है मैंने जो टमाटो पेस्ट बनाया था ना, वो डाल दिया है। और इसको कवर करके हमने थोड़ी देर बनने देना है जिससे कि ये अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए ये इसके ऊपर घी आ चुका है, जबकि हमने एक चम्मच डाला था। और ये देखिए कितने अच्छे से ये थिक भी हो चुका है। और इसको मैंने स्ट्रेन नहीं किया है तो हमारे पास पूरा फाइबर भी है। और इसमें डाल दिया है मैंने सेंधा नमक और रेड चिली पाउडर। ये कश्मीरी चिली पाउडर है, कलर देने के लिए डाल रही हूँ। आपके यहाँ नहीं यूज़ होता है तो आप यहाँ पे पेपर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कैश्यू नट का पेस्ट।
और इसको अब हम फिर से ही कवर करके बनने रख दे रहे हैं। और ये देखिए बिल्कुल ग्रेवी मार्केट जैसी दिख रही है और बिल्कुल Shahi paneer वाली ग्रेवी बन चुकी है हमारी ये। तो ये हमारा जो MakhaniPaneer बन रहा है ये बहुत ही टेस्टी है और ये मैं घर में सबके लिए बनाने वाली हूँ आज। तो आप लोग जो है इसमें एक बाउल मीडियम खा सकते हैं और ये तीन से चार लोग खाने वाले हैं, तो मैं सबके लिए ही इसे बना दे रही हूँ। और आप देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल फैट का कंजम्पशन नहीं हुआ है, जो भी डाला है बिल्कुल नेचुरल फैट्स हैं वो। और ये देखिए हमारे बिल्कुल बबल्स आ गए हैं और ये बनकर रेडी है। तो इसको मैं आपको कटोरी में भी डालकर दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से मैंने इसको बाउल में डाल लिया है, आप देख सकते हैं कितनी टेम्पटिंग दिख रही है। और इसके ऊपर डाल दे रही हूँ मैं थोड़ा सा कोरिएंडर और साथ में ही जिंजर जूलियंस डाल दे रही हूँ और थोड़ी सी घर की ही लो फैट मलाई है ना, उसको फेंट के डाला है, आप यहाँ पे कर्ड भी डाल सकते हैं। तो देखिए हमारा MakhaniPaneer बनकर तैयार है ना। तो अब बना रही हूँ मैं Alu chaat और इसके लिए मैंने कढ़ाई ली है और उसमें एक चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है, साथ में ही क्यूमिन सीड्स डाल दिए हैं, जीरा, और साथ में ही मैं इसमें डाल दूँगी ग्रीन चिली और इससे आलू का फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा, बिल्कुल मार्केट जैसा तीखा। और इसमें डाल दे रही हूँ मैं चार मीडियम साइज़ के बॉयल पोटैटोज़ और ये दो लोगों के लिए बिल्कुल सफिशिएंट है। और इसको इस तरीके से डाल के मिक्स करके आपने लो मीडियम गैस पे छोड़ देना है और बीच बीच में फ्लिप करते रहना है इस तरीके से। और इससे क्या होगा कि इसके ऊपर एक अच्छी सी क्रिस्प कोटिंग आ जाएगी और बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। ये देखिए कलर आना शुरू हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे इसमें सेंधा नमक डाल देती हूँ, जो व्रत वाला नमक होता है, और साथ में ही मैं यहाँ पे रेड चिली डाल रही हूँ। आप यहाँ पे पेपर का यूज़ कर सकते हैं अगर आपके यहाँ रेड चिली का यूज़ नहीं होता है। तो इस पे एक अच्छा सा क्रस्ट आ जाएगा जब, ये देखिए। तो अब मैं यहाँ पे मूंगफली डाल देती हूँ। तो मूंगफली को मैंने पहले से ही रोस्ट करके रख लिया था, इसको बिल्कुल ड्राई रोस्ट किया है मैंने पैन में और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर देना है आलू के साथ। तो देख सकते हैं आप आलू का कलर चेंज हो गया है और इसको मैंने कटोरी में निकाल लिया है इस तरीके से और इसके ऊपर कोरिएंडर लीव्स डाल दी हैं, धनिया पत्ती और साथ में ही लेमन डाल दिया है। ये चाट बहुत ही टेम्पटिंग है और मार्केट से बहुत अच्छी है क्योंकि उसमें बहुत सारा ऑयल होता है, तो आप इसे खाएंगे तो वेट नहीं बढ़ेगा।
तो आपने देखा कि ये Recipes कितनी न्यूट्रिशियस हैं और कितनी फटाफट से बन जाती हैं। इनको आप बहुत इजीली बना सकते हैं आपकी डेली लाइफ में और साथ में ही आपका Weightloss भी बहुत अच्छे से स्पीड अप करेंगी। और उसके साथ आप चैनल पे और जो Recipes हैं उनका आप यूज़ कर सकते हैं। आपने हाइड्रेटेड रहना है, कोकोनट वाटर लीजिए, नींबू पानी ले सकते हैं और 10 से 12 ग्लास पानी आपने पीना ही है। आप डिटॉक्स वाटर यूज़ कर सकते हैं जिसमें वेजीज एंड फ्रूट्स से आप डिटॉक्स वाटर बना सकते हैं।
उसके अलावा आप सिनेमन वाटर भी ले सकते हैं और इस तरीके से आप अपना वेट लॉस बहुत अच्छे से स्पीड अप कर लेंगे। बहुत अच्छा टाइम है, तो अपने सारे एफर्ट्स डाल दीजिए और इस टाइम अपना वेट लॉस कर लीजिए। तो इस तरीके की Recipes बहुत सारी channel पे हैं, तो उनको आप ज़रूर यूज़ करें और मुझे बताएं कि आज जो मैंने Recipes शेयर की वो आपको कैसी लगी। channel पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मुझे सारे सोशल मीडिया हैंडल जिनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है वहाँ पे फॉलो कीजिएगा और वहाँ पे विजिट ज़रूर कीजिएगा। मुझसे कस्टमाइज डाइट प्लान लेने के लिए channel के डिस्क्रिप्शन और अबाउट सेक्शन में पूरी डिटेल है, तो वहाँ से जाके आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।